तो स्टुडेंट्स आप डेलेड की तयारी कर रहे हो, आपने डेलेड में एडमिशन ले लिया है, आपने डेलेड का परिशा फॉर्म भर दिया है और आपके डेलेड की तयारी जोरो सोरो से शुरू है, पर क्या आप जानते हो कि आप जिस तरह से तयारी कर रहे हो, क्या वो या उसमें कुछ कमी है तो ये वीडियो आपके लिए है वीडियो पूरा एंड तक देखना इसमें आपको पता चलेगा कि डेलेट की तयारी कैसे करनी चाहिए हलो स्टुडेंट्स मेरा नाम है अभिशेक वर्मा और स्वागत है आपका हमारे चैनल स्टेडी क्लास परी तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं डेलेट की परीशा को क्रैक करने की कुछ तरीके जियां डेलेट की परीशा को कैसे पास किया जाता है कैसे इस परीशा की ताहरी की जाती है इस वीडियो लेक्चर हम यही बात करने वाले हैं इसके पहले हम चनल पे और भी कई वीडियो बना चुके हैं डेलेड के परिक्षा की जानकारी के लिए साथी साथ स्टुडेंट्स अगर आप चनल पे पहली बार आ हैं तो प्लेलिस्ट चेक करेंगे तो आपको डेलेड की पूरी वीडियो लेक्चर्स सब कुछ मिल जाएगा साथी साथ सभी विश्यो के नोट्स के लिए देगे वाट्स अप नमबर और मैसेज करके आप नोट्स भी पर्चेस कर सकते हैं बहुत कम दाम में तो चलिए बात करते हैं रोट कू डेलेड इग्जामिनेशन तो डेलेड की परिक्षा अब ज्यादा द जुलाई अगस्त तक जानी है और पूरा-पूरा चांस है कि आपकी परिक्षा अगस्त से पहले तो नहीं होगी यानि परिक्षा का जो डेट होगा वो अगस्त में आएगा टाइम टेबल जैसी आएगा डेट जैसी आएगी मैं आपको सबसे पहले नोटिफिक्शन तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नुटिशन को आल पर रखे दो आपको सबसे पहले निउस मिलेगी तो चलिए स्टोन बात करते हैं यह तो कंफर्म है कि परीक्षा जो होगी अगस्त तक होगी तो परीक्षा का भी कोई कंफर्म डेट नहीं है तो हम इस पर जादा बहस करेंगे हम बात करेंगे परीक्षा जभी भी होगी अगस्त सितंबर या फिर जुलाइव हम तयारी करेंगे डेलेट की तो पहरी बात तो यह जो विशह मिलते हैं और नौर्मिल सीलबस तो नहीं है तो यह syllabus की बात करें आपके पाठेकरम की बात करें तो आपका syllabus जो है प्रथम वर्ष के हैं तो 10 विशियों का दूते वर्ष के हैं तो 8 विशियों का तो भाई 8 विशियों और 10 विशियों से तयार करना बहुत ही मुश्किल है और एक बात कि भाई डिलेड के जो exam pattern होता है उसको भी जान लेना बहुत जरूरी है ठीक है क्योंकि भाई exam का जो pattern की बात की जाए तो परिक्षा का जो pattern की बात करें तो परिक्षा जो होती है वो लगतार 10 दिनों की होती है तब भी मैंने ऐसे ही किया था मतलब हमारे दस के दस विशे दस दिन पर इच्छा होई थी बीच में संडे आया था बस फिर उसके बाद कभी कभी gap भी आता है तो एक दो दिन के जादा gap एक दो दिन का आपको gap मिलेगा बहुत हद गया तो एक दो दिन का gap मिल जाएगा पर क्या एक दिन में कोई विशे तयार किया जा सकता है क्या दो दिन में कोई विशे तयार किया जा सकता है जवाब है नहीं नहीं कर सकते आप एक दो विश्य तयार तो आपको क्या करना होगा पूरा पढ़ना पढ़ेगा यानि डेली पढ़ना पढ़ेगा और अभी से पढ़ना शुरू करना होगा अब सवाल आता है कि भई हमने दो चीजे तो क्लियर कर ली कि परिक्षा भई हमारी अगस्त तक जाएगी सितंबर तक होने के पूरे चांसे से और प्रतम वर्ष के 10 विशे हैं 2-3 वर्ष के 8 विशे हैं तो इन विश्यों को पढ़ना बहुत जरूरी है और इन सब के सब विशे में पास होना जरूरी है वरना एक में भी फेल हुए तो फिर से परिक्षा देनी पड़ जाती है तो यहां बात करते है पैटर्न की तो पैटर्न कुछ ऐसा है परिक्षा का जो पैटर्न होता है ऐसा होता है कभी 10 विशे 10 लगतार दिन में पेपर रख दिये जाते हैं या फिर एक एक दिन का या दो दो दिन का गैप भी रखा जाता है ऐसा भी होता है कई वब अफा ठीक है यह ध्यान रखिये सरकार किसी भी तरीके से जा सकती है अपरोच कुछ भी हो सकता है सरकार की मरजी तो इन दोनों को अलग रख दें परिच्छा तो होने ही वाली है, अगर लगतार होगी तो पढ़ने के लिए कोई time नहीं मिलेगा, रात भर का समय और एक दो दिन के gap में होगी, तो भाई एक ही दिन का समय, दो ही दिन का समय मिलेगा पढ़ने के लिए तो भी काफी नहीं है, ठीक है अब सवाल आता है, जब इतने कम दिन है तो कम समय में अच्छी तयारी कैसे करें कम समय में अच्छी तयारी कैसे होगी यह सवाल उड़ता है, कम समय में अच्छी तयारी कैसे करोगे ठीक है, यह सवाल उड़ता है सभी के मन में, इतने कम समय कैसे अच्छे से प्रपर किया जा सकें कुछ मा जानता हूं कि यहां पर देलेड के पढ़ाई सुरू से तो कोई नहीं कर रहा था है ना एडिमिश्यन लेने के बाद से कोई पढ़ाई नहीं कर तो हर एक विडियो लेक्चर को देखिए, खुद के नोट्स बनाईए, और अगर आप चाहते हो कि आपको अच्छे नोट्स मिले, हंडिट पढ़ने के साथ important question answer जो हमेशा परिच्छा में आते ही है, वैसे आपको मिले, तो देगे whatsapp number आप message कर सकते हैं, और नोट्स पर आप कर सकते हैं, वहांसा भी important question answer short में सब कुछ दिया है, जहांसा आपको full information मिल जाएगी, वारिच्छा का पूरा idea हो जाएगा कि कौन सा question important है, कौन सा नहीं है, यह आपको पता चल जाएगा, ठीक है students, तो यह तरीका होगा आपको पढ़ने का, तो भागी कम समय में अच्छी त इसा रखना जो थोड़ा आसान हो, तो आपका confidence बढ़ेगा, ठीक है, आपको बहुत अच्छे से आता हो, हो सकता है किसी को अंगले जी अच्छे से आती हो, हाम तोर पर English तो सबकी यहां पर weak ही होती है, पर कोशिश करना कि अगर आपका जो strong subject है, जो भी आपका strong subject है, second year में संग्यान अधिकम हो सकता है, first year में आपका Hindi भासा सिक्षन हो सकता है, या बाले अस्थाम बालविकास हो सकता है, तो जो विषय आपका strong है, जिस विषय में आपकी पकड़ है अच्छी, उस विषय से पढ़ाई के सुरुवात कर दो, ठीक है, और एके इकाई वार पढ़ते को lightly मत लीजिए, इसको आप ऐसा मत कीजिए कि भाई, कैसे भी पढ़के पास कर लेंगे, हम तो बड़े होंगे हैं, कॉलेज में आते हैं, बड़े senior citizen अच्छे से पढ़ लेंगे, नहीं भाई, यह आपकी दसी बोड और बारी बोड की तरह ही कठीन परिशा है, in fact उससे भी ज्यादा कटीन है, क्योंकि यहां कम समय में ज्यादा लिखना पड़ता है बहुत, तब जाके number मिलते हैं, यह ध्यान में रखेगा, और हमारी लिखने की आदत छूट जाती है, तो हमें लिखना नहीं होता, परिशा हम लिख नहीं पाते, इस कारण से हमें कम number आते हैं, यह तो boundary pass होते हैं, फिर फेल हो जाते हैं बहुत से students, क्योंकि लिखने की आदत नहीं होती, तो लिखने की आदत डालना है, तो इधान में रखे, आपको करना क्या है, पहले तो विखे का chain करना है, कौन सा विखे आसान है, फिर उस विखे को पढ़ाई शुरू करनी है, और उस साथ ही साथ, चैनल पर बने हुए प्लेइलिस्ट में आप चेक करेंगे, तो आपको कई सारे नोट्स मिलेंगे, कई सारे विडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे, ठीक है, और उन विडियो लेक्चर्स को देकर आप नोट्स बना सकते हैं, या उन विडियो को देखकर आप को थोड़ा सा आइडिया आगया होगा कि जानकारी चैनल पे आपको मिल जाएगा तो दिख लेए आपधी दग चैनल पर आए हो पढ़ने मजा आ और बेए अब करने की त्यज़ा में घलुठ मिरियं थोड़े सा अभी हल्फ हुआ आपका안 के लिएेर की परिछा में तो भाई तयारी में तो फटा फट भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर किस वीडियो को लाइक' जरू करो और शेर करो полностью को में करों के वीडियो कहाँ से देख articles कैसे लगी और आप कैसा वीडियो चाहते हो तो कमेंट जरू करें तो चले स्टोन्स बिलेंगे आपसे अगले वीडियो में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओंगे हमारा टेलीग्राम ग्रूप का लिंक है जाके ग्रूप जॉइन कर लो साथी साथ आप हमें अन्य शोशल मेडिया के लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में आप हमें अन्य शोशल मेडिया जैसे कि आप हमें पेस्बूग, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूले हम हर जगा है